नमस्कार दोस्तों स्वागत थे आपका हमारे चैनल अचार जागेंद्र मिस्रा में मिथुन रासी शेनापती मंगल का रासी परिवर्तन 22 फरवरी से लेकर 14 अप्रेल 2020 तक मिलेगी तीन बड़ी खुस खबरी इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं मिथुन रास वाले जातकों के लिए ग्रहों के शेनापती मंगल देव का रासी परिवर्तन होने जा रहा है 22 फरवरी से तो इसका मिथुन रास वाले जातकों के उपर किस प्रकार का परभाव पड़ेगा तो देखिया दोस्तों 22 फरवरी दिन शोम बार शुबय में 5 बचकर 3 मिनट पे नव ग्रहों के शेनापती मंगल देव अपनी श्वैम की रासी से मेश रास से निकल कर ब्रिसव रास में प्रवेश करने जा रहे हैं और यहां पर मंगल देव 14 अप्रेल 2021 तक यानि की 56 दिनों तक ब्रिसव रास में ह लग लग प्रवाव देखने को मिलेगा लेकिन हम यहां पर बात कर रहे हैं मिथन रासवले जातकों के लिए मंगल का यह रासी प्रवरतन किस प्रकार से प्रवाव डालेगा तो दोस्तों यह फला देश चंद राशी पर अधारित है आप इसे इसी अधार पर देखें जोतिस में मंगल को सेनापती कहा गया है और सेनापती का जो दर्जा होता है वो बहुत ही खास होता है मंगल देव अगर आपके दसंभाव पर स्वैम की राशी या उच्च की राशी में बैठे हो तो जातक को सरकार की तरप से नौकरी करने का यानि की अवसर परदान देते है सरकारी नौकरी करवाते हैं जैसे वर्देधारी नौकरी पुलिश आर्मी बियस एप इन तमाम चीजों में नौकरी प्राप्त करने का अवसर प्राप्त होता है सिनपती की जो जिम्यदारियां होती हैं बहुत ही जदा होती है मंगल को साहस उर्जा और भूम छोटे भाई बहनों का पराकरम का कारक कहा गया है मंगल देव किशी भी ब्यक्त की या जन्म कुंडली में अगर शुब अवस्था में होते हैं तो ऐसे जातक सरकारी नोकरी में पदस्थ होते हैं मनोबल से भरा हुआ होते हैं इच्छा सक्ती बहुत मजबूत होती है शासी होते हैं निडर बनाते हैं सभाव से जातक बहुत ही जादा मधूर भी होते हैं और सारेरिक मजबूती बहुत रहती हैं इनके अंदर confidence इनके अंदर जवर जस्त होता है और एक तरब से जिद्धी भी होते हैं थोड़ा गुसेल भी होते हैं और अगर मंगल आपके लगन में हो आपके चतुर्द भाव में हो आपके अश्टम भाव और द्वाव सप्तम भाव इन भाव में अगर मंगल दे हो तो मांगलिक दोस होता है मंगल सुब परभाव से जातक क्रोधी यनि होता है लेकिन उसके अंदर confidence इच्छा सक्ती बहुत जवर जस्त होती है राजनितिक छेत्रों में उसका दबदबा कायम होता है क्रोध में बडोतरी होती है जातक अधिक उम्र होने के बापजूद भी कम उम्र का दिखता है साथ में लगन में मंगल होने से जातक सुन्दर सुन्डाओल शाहसी प्राक्रम बाला दिखाई देता है मंगल के बली होने से पुलिस, सेना और सारेरिक प्रति इस्परधा से जुड़े छेत्रों में जातक सफलतार जित करता है यदि जन्म कुंडली पर मंगल बली हो जाए तो ऐसे जातक की जो रूची होती है शेना पुलिस इंजीनियरिंग फिल्ड में बहुत ही जादा देखने को मिलते हैं ऐसे जातक इस तरी के दबाब में रहकर कभी भी कार कर पशंद नहीं करते और ना ही उनकी जादा सुनते हैं शारेरिक रूप से जातक बलवान होते हैं क्रोधी होते हैं अक्सर मेस और ब्रिशिक राशिवाले जातकों में यह इस्तिती जादा देखने को मिलती है चुकि इन दोनों राशी के स्वामी भी मंगल देव ही माने जात तो जातक को बीमारियों से युक्त बना देते हैं कई प्रकार की रक्त से संबंधित बीमारिय उत्पन हो जाती है दुरगटना कराते हैं और चीर्ड फार जैसे आपरेशन संबंधी चीजें कराते हैं जिसमें कई तरह की बीमारिय उत्पन करते हैं कुष्ट रोग रक्त चाप बलेड प्रिसर ये सारी समश्याएं मंगल दे उत्वन करते हैं मंगल के अश्व प्रभाव से सारेरिक रूप से कष्ट तो उत्वन होता ही है बाहन से दुरगटनाओं से भी सामना करना पड़ता है जमीन जाजा से संबंधित कर्ज उत्वन हो जा है तो दोस्तों अब आए अब आपको हम बताते हैं कि मिथुन रासवले जातकों के जीवन में मंगल का यह रासी परवरतन किस प्रकार से प्रभाव देती हुए नजराएंगे तो दोस्तों मिथुन रासवले जातकों मंगल देव का यह रासी परवरतन आपके रासी से बार रहेगा 22 फरवरी से लेकर 14 अप्रेल 2021 तक का समय आपको अपने खर्चों पर नियंतरण बनाए रखने की आवश्यक्ता होगी आपको बिदेश जाने का मौका मिल सकता है और बिदेश में रहने का शेटलमेंट होने का भी मौका मिल सकता है या बिदेश से संबंदित कोई बात करेंगर हम आपके केरियर की तो जो नौकरी करते हैं अगर वो मल्टी नेसलन कमपनी में जोइन करना चाते हैं या कहीं से आफर भी आ सकता है अगर आप बिदेश जाके कहीं नौकरी करना चाते हैं मिथुन रास के जातकों तो 22 फरवरी से लेकर 14 प्रेल तक का समय जो रहे को बहुत शांदार रहेगा नौकरी में चिपत की प्राप्ती हो शकते हैं शेलेरी में ब्रिद्धी की योग बने हुए हैं शाती साथ यहां पर मिथुन रास के जातकों बिजनेस ब्यापार में कारोबार में अच्छा मुनाफ़ा अर्जित करते ने जराएंगे ब्या पर स्वास्त का भी ध्यान देना होगा स्वास्त की बात करें तो मिथुन रास के जातकों आपको 22 फरवरी से लेकर 14 अप्रेल 2020 के बीच में आपको अपने स्वास्त का यानि थोड़ी बहुते प्राप्लम अगर आए तो आपको ध्यान देनी क्या बशकता होगी थोड़ी पिता जी के शेहत का ख्याल रखें ब्लेट परसार या रख्त चाप के कोई दिक्कत है या शुगर संबंधी कोई दिक्कत या हर्ड के पेशेंट है तो थोड़े से आपको प्राप्लम उनको हो सकती है तो पिता जी और माता जी के शेहत का भी धियान रखना होगा कोई इंपोर्टन डील जो काफी दिनों से रुकी तो वो डील फाइनल होती निजराएंगे मितुन रास के जात को मंगल का यह रासी पर रुतन आपके लिए कई तरह के अच्छे लाब भी दे कर जाएगा इस्टुडेंट के लिए काम्याबी शिभरा रहेगा इस्टुडे चाहते हैं तो स्टुडेंट विद्यारतियों के लिए इसमय काफी उप्यूक्त कहा जा सकता है आप पहले से तयारी कर लिजे और बड़े बजर्गों का सलाह जरूर लिजे किसी इंटर्विव की या किसी परिक्षा की तयारी या कंप्रटीशन के तयारी में बैठना चाहत सकते हैं अलाकि आपका जो जमीन प्रोपरिटी से संबंधित कोई चीज मामला अगर चल रहा था कोट के चेहरी में तो वह उलज सकता है या दीश में कोई प्रॉबलम आ सकते हैं चुकि बारमा भाव थोड़ी बहुत प्रॉबलम कभी है अब यह पर दामपत्त जीवन की ब अधोर रहेगा एक दूसरे का सपोर्ट और सहयोग करते दिखाई देंगे हर कारे छेतर में एक दूसरे का सपोर्ट करेंगे और आप लोग एक साथ मिलकर कहीं जाने का मन भी बना सकते हैं कई घूमने फिनने का मन बना सकते हैं और धर्म कर्म के कारियों में रूची बढ़ रहें के निरंतर आपके पास बना रहें के पैसे के कमी नहीं है लेकिन खर्च बढ़ेंगे खर्च की बज़र से थोड़ी मांसिक प्रसर हो सकता है तेंसर हो सकता है मितंदास वाली जातकों के लिए अब लब इस समय आप बाहन का सुख प्राप्त करते हों जराएंगे बाहन का सुख प्राप्त करेंगे क्योंकि बाहन खरीदने का योग बन रहा है साथी साथ इसमें कोई प्रोपरिटी बेगर है पुरानी प्रोपरिटी अगर आपके पड़ी हुई है तो उसे बेचने कमान बना सकते ह या खरीद कर कुछे इंवेस्ट कर सकते हैं, बिजनेस ब्यापार में तेजी देखने को मिलेगा, लोट्री शक्ता शेयर मार्केट में ज्यादा पैसा न लगाए, नहीं तो नुक्सान भी उठाना पड़ सकता है, यदि आपने पहले से शेयर मार्केट इद्याद भी पैसा ल पाबकारी रहेगा, तो दोस्तों, चुकि मितन रास्वलियाद को मंगल के यह रासी प्रवतन 22 फरवली से लेकर 14 अप्रेल 2021 तक जो समय रहेगा, इस समय आपको उपाई की तोर पर क्या करना है, मंगल वार के दिन सुन्दर कांड का पाट करें, हनुआन चालीसा का पाट कर आए, और हो सके, तो आप मसूर की दाल का दान किया करें, मसूर की दाल दान करने से मंगल देवापके मजबूत होंगे, और उनकी किरपा आपके उपर बनी रहेगी, तो दोस्तों, मितन रास्वलियाद को यह जो आपके लिए 56 दिन का समय रहेगा, 22 फरवली से लेकर 14 परे नहीं आते हैं, तो दोस्तों, यह था, मितन रास्वलियाद को यह जातकों के लिए 22 फरवरी से लेकर 14 परेल 2020 का रासी फल मंगल देव के रासी परवरतन करने से आपके उपर क्या प्रभाव पड़ेगा, यह हमने विश्तार से जानकारी इस वीडियो में दी है, तो दोस्त थो प्रहाई जै कर दोस्तों के उरादर एक'll क्या वजिता है, यह हमने मैं वाल में प्रवर, हम कीवस्तों उस्ते है थादरू प्रहाई को भिया है, ग大द दोस्तों के वाल में एकान कर ख्या हूंशने आपके रासी वेगरून में जाएफ़ेगन जारा चुन हैूईने।